हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं ICICI SECURITIES इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर थ्री एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। ICICI SECURITIES की बात करें तो इस कंपनी का स्टैंड अलोन रिजल्ट प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट से वो मिलियंस में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये है इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है और ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इस क्वार्टर का यहाँ पर आप लोग इनकम देखने जाओ तो टोटल इनकम यहाँ पर से eight thousand seven hundred eighty eight point four million rupees का कंपनी का टोटल इनकम देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के इनकम थोड़े से बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में बहुत ही बड़ा डाउनफॉल देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो अलग-अलग यहाँ पर से फाइनेंस कॉस्ट एंड अलग-अलग बहुत सारे कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल यहाँ पर एक्सपेंस देखने को मिलता है five thousand thirty three point five million rupees का। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम कम हुई है और एक्सपेंस बढ़े हैं, जो यहाँ पर से कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन्स के ऊपर बहुत बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट क्रिएट करेंगे। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से टोटल नेट प्रॉफिट की बात करें तो यार two thousand seven hundred ninety one point one million rupees का कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले तेज़ी से कम होता हुआ नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो अर्निंग पर शेयर यहाँ पर से एट पॉइंट सिक्स फोर रुपीज़ का कंपनी का ईपीएस देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की ईपीएस में भी एक बहुत ही बड़ी गिरावट है, जो भी एक चिंता का विषय है। ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट भाई मेरे हिसाब से तो भाई बहुत ज़्यादा बेकार रहा है। आप लोग इस कंपनी को ज़रूर से ध्यान में रख के चलना, बाकी इन्वेस्टमेंट करने की बिल्कुल भी राय नहीं रहेगी। बाकी इस कंपनी के अंदर जैसे यहाँ पर से ये लेवल है पाँच सौ रुपये का लेवल, वो यहाँ पर कंपनी का शेयर ब्रेकडाउन कर देगा। उसके बाद आप लोगों को ये कंपनी का शेयर चार सौ चौदह रुपये, उसी के साथ साथ चार सौ तीन सौ अस्सी रुपये और तीन सौ रुपये तक के लेवल्स इस कंपनी के अंदर ईजिली देखने को मिल सकते हैं। जो कंपनी का शेयर तीन सौ रुपये के करीब आता है तो थोड़ा बहुत यहाँ पर से इस कंपनी के अंदर एक्यूमुलेशन किया जा सकता है। बाकी एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, ICICI SECURITIES बड़ा नाम, ब्रांड बहुत बड़ी है, इसकी वजह से यहाँ पर ये कंपनी अच्छा चल रही है। आज के दिन भी कुछ खास गिरावट नहीं आई। बाकी यार आलतू फालतू कोई ब्रांड होता तो भाई आज के दिन कंपनी के शेयर में मैसिव करेक्शन आ जाता, ठीक है। तो यार ये चीज़ यहाँ पर याद रखना, कंपनी यहाँ पर से ब्रांड की वजह से चल रही है, जो एक अच्छी बात है। बाकी यार जो यहाँ पर से इस कंपनी के अंदर बिकवाली करना चाहते हो तो पाँच सौ अस्सी।
रुपये का लेवल, छः सौ अस्सी रुपये का लेवल, सात सौ रुपये का लेवल, आठ सौ रुपये का लेवल, नौ सौ रुपये का लेवल है, जहाँ पर आप लोग बिकवाली कर सकते हो। मेरा रिकमेंडेशन आप लोगों के लिए एक ही रहेगा कि यार ये जो सेक्टर है, जो यहाँ पर ICICI SECURITIES जो सेक्टर के अंदर काम कर रहा है, वो यहाँ पर थोड़ा रिस्की सेक्टर है और यहाँ पर से आप लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो ना तो यार थोड़ा लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखना और हो सके तो भाई बेरिश मार्केट के अंदर इन कंपनियों के अंदर इन्वेस्टमेंट करना, ठीक है। तो ये एक यहाँ पर मेरा पर्सनल पर्सपेक्टिव था, मेरा व्यू था, आप लोगों को मैंने बता दिया। तो बस आज के लिए इतना ही, गुड बाय लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।